गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे थल समीर और जल समीर के बारे में। किसके बारे में? थल समीर और जल समीर के बारे में। थल समीर और जल समीर से पहले हम लोगों को ये पता होना चाहिए हम लोगों ने लास्ट में क्या पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था इस चैप्टर में, अभी तक हम पढ़ चुके हैं कि गर्म व ठंडा क्या होता है, ऊष्मा का स्थानांतरण किस प्रकार होता है, ऊष्मा क्या उत्पन्न की जा सकती है, नहीं, ऊष्मा का एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण किया जाता है। उसके बाद हम लोगों ने एक पढ़ा था ऊष्मा के चालक व कुचालक के बारे में। कौन ऊष्मा के चालक होते हैं और कौन ऊष्मा के कुचालक होते हैं, किसे ऊष्मा रोधी कहा जाता है। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे ऊष्मा के किसके बारे में? थल समीर और जल समीर के बारे में। किसके बारे में? जल समीर और जल समीर। ये ये प्रक्रम कहाँ कब चलता है? ये प्रक्रम कब चलता है? ये प्रक्रम चलता है दिन के समय। कब चलता है? दिन के समय। कब होता है ये? दिन में। क्या होता है? दिन में। क्या होता है? जैसे कि मानो ये समुद्र है, ये क्या है? समुद्र। क्या है ये? समुद्र। ठीक है, इसके पास में ये स्थल है, ठीक है, ये स्थल है कोई, ठीक है, ये ये थल वाला भाग है। दिन के समय हो रहा है, सूर्य की रोशनी पड़ेगी, ठीक है, इस पे भी पड़ेगी और यहाँ पे भी पड़ेगी, पड़ेगी नहीं पड़ेगी सूर्य की रोशनी, इसके पास भी पड़ेगी। तो क्या होगा, हमारा जो स्थल का भाग है वो कैसा हो जाएगा? जो स्थल का भाग है वो कैसा हो जाएगा? गर्म हो जाएगा। कैसा होगा? गर्म हो जाएगा। आप लोगों ने देखा होगा गर्मियों के दिनों में जो हमारी ज़मीन होती है वो कितनी गर्म हो जाती है, थल भाग बहुत गर्म हो जाता है। तो समुद्र से उठने वाली जो हवाएँ होती हैं, जो समीर होते हैं या हवाएँ कहते हैं जिन्हें हम वायु होती हैं, वो कैसी हैं? वो किस ओर जाती हैं? थल की ओर। कैसी, किस तरफ आ जाती हैं? थल की ओर, जिससे कि इस सूर्य की गर्म गर्मी के कारण जो जो हमारी धरती होती है, ज़मीन होती है, जो उसको ऊष्मा को अवशोषित कर लेती है, वो उसको क्या है, इसके तापमान को नियत बनाए रखती है, जिसकी वजह से ये क्या ना हो, ज़्यादा गर्म ना हो, ऐसा कर, ऐसा होता है। परंतु थल समीर में क्या होता है, ये कब होती है?
ये कब होती है? रात के समय। कब होती है? रात के समय। कब होती है? रात के समय। ये क्या होता है? जो समीर, ये जो समुद्र होता है, ठीक है, ये समुद्र वाला भाग है और ये, ठीक है, ये स्थल वाला भाग है, ठीक है, ये थल वाला भाग है। ये कब होगा? रात के समय। रात के समय क्या होगा? ये आपका रात हो गई, ठीक है, यही अब क्या होगा? इस जल समीर में तो किसने अवशोषित की थी गर्मी? थल ने। अब क्या करेगा? ये जो थल वाला भाग है ये इस गर्म को क्या करेगा? ये जो गर्मी इसने अवशोषित करी थी, इसने ऊष्मा अवशोषित करी थी, उसे कहाँ भेजेगा? वापस समुद्र की ओर भेजेगा, जिससे कि थल का भाग क्या हो जाए? ठंडा हो जाए। क्या हो जाए? ठंडा हो जाए। और इसी कारण, इसी कारण से रात के समय जो स्थल का भाग होता है वो ठंडा पड़ जाता है और ऊष्मा को कौन अवशोषित कर लेता है? समुद्र अवशोषित कर लेता है। बात समझ में आई? जल समीर में कब होगा? दिन के समय। कब होगा? दिन के समय में। इसमें क्या होगा? जो समुद्र का भाग है, हाँ, समुद्र होता है वो सूर्य की वो भी जो विकिरण है, जो उसकी रोशनी है, जो इसे इसके जो गर्मी है उसको अवशोषित करता है और यहाँ से हवाएँ उड़कर, हाँ, हवाएँ जो बहकर कैसा किस ओर आती हैं? थल की ओर आती हैं। किस ओर आती हैं? थल की ओर आती हैं। और यहाँ से सूर्य की गर्मी को कौन अवशोषित करेगा? स्थल का भाग अवशोषित करेगा। अब ये आ, क्या होगा? अवशोषित कर लिया, यहाँ से जो समीर हवाएँ जो उठी हैं, जल है, तो इससे ठंडी हवाएँ जो उठी हैं, जो क्या करेगा? स्थल के भाग के तापमान को कम करेंगे, जिससे कि अत्यधिक गर्मी ना पड़े। ठीक है, अब क्या होगा? जो थल समीर होगा वो रात के समय होगा और इसमें क्या होगा? जो आपका थल वाला भाग है वो ऊष्मा को कहाँ किस ओर भेजेगा? समुद्र की ओर भेजेगा। कहाँ भेजेगा? समुद्र की ओर भेजेगा और हमारे थल को क्या कर देगा? ठंडा कर देगा। इस तरह से हम अपने जो स्थल के भाग है उसको हम अपने तापमान को नियत बनाए रखते हैं, जिससे कि अत्यधिक गर्मी ना पड़े। यही कारण है कि दिन के समय रेगिस्तान अत्यधिक गर्म होता है, परंतु रात में उतना ही ज़्यादा ठंडा हो जाता है। इस तरह से ये प्रक्रम हमेशा निरंतर प्राकृतिक रूप से चलता रहता है। धन्यवाद। आज का वीडियो यहीं खत्म होता है।